बच्चों के लिए आज की कहानी साही और सांप की कहानी।
एक साही अपने रहने के लिए स्थान की खोज में भटक रहा था। दिन भर भटकने के बाद उसे एक गुफा दिखाई पड़ी। उसने सोचा, ये गुफा रहने के लिए अच्छी जगह है। वो गुफा के द्वार पर पहुंचा तो देखा कि वहां सांपों का परिवार रहता है। साही ने उन सबका अभिवादन किया और निवेदन करते हुए बोला, भाइयों, मैं बेघर हूं, कृपा करके मुझे इस गुफा में रहने के लिए थोड़ी सी जगह दे दो। मैं सदा आपका आभारी रहूंगा। सांपों को साही पर दया आ गई और उन्होंने उसका निवेदन स्वीकार कर उसे गुफा के अंदर आने की अनुमति दे दी। लेकिन उसके गुफा में घुसने के बाद उन्होंने महसूस किया कि उसे अंदर बुलाकर और रहने की जगह देकर उन्होंने बहुत बड़ी गलती कर दी, क्योंकि साही के शरीर के कांटे उन्हें गड़ रहे थे और उनकी त्वचा जख्मी हो रही थी। उन्होंने साही से कहा, तुम्हारे शरीर के कांटे हमें गड़ रहे हैं, इसलिए तुम यहां से जाओ और कोई दूसरी जगह खोजो। साही तब तक आराम से गुफा में पसर चुका था। बोला, भाई मुझे तो ये जगह बहुत पसंद है, मैं तो कहीं नहीं जाने वाला। जिसे समस्या है वो जाए यहां से। अपनी त्वचा को साही के शरीर के कांटों से बचाने के लिए आखिरकार सांपों को वो गुफा छोड़कर जाना पड़ा। सांपों के जाने के बाद साही ने वहां पूरी तरह कब्जा जमा लिया।
कहानी से सीखा, कई बार हम उंगली देते हैं और सामने वाला हाथ पकड़ लेता है, इसलिए किसी की मदद करने के पहले अच्छी तरह सोच विचार कर लेना चाहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।